तुप चैनल मेडिकल नर्से सब आज की क्लास हमारी होगी पबलिक हेल्थ वेस्ट पर पबलिक हेल्थ नर्सिंग के वेस्ट पर तो जिनका भी अपकमिंग टाइम के लिए एक्जाम है चाहे वो आईजी सी आर की तैयारी कर रहे हो या फिर आप किसी पर्टिकुलर स्टेट च दियाचोग की डियाससबी की या जे आई पेमियार की तो सबके लिए कॉस्टन हेलफुल रहने वाले हैं अब कमिंग टाइम में आपको बारह हजार से ज्यादा वैकेंसी जाने वाली हैं तो आप लोग प्लीज रेडी रहीं उसी दिन का इंतिजार मत कीजिए और हमारी जो ओफर है अभी बुक पर आप लोग और कर लीजिए आपको विदिन वन वीक में है जो पहुंच जाएगी फ्लिपकार्ट से कंफर्टेवल है तो वहां से आपकी कैस ऑन डिलेवरी भी बुक है जो अवेलबिल हो जाएगी जो भी लोग बुक्स को और करना चाहते हैं आपको फ्लिपकार्ट पर बुक है लिंक डिस्क्रिप्शन वॉक्स पर मिल जाएगी पीडिएफ आपको डारेक्ट मेरा जो ओफिसियल वाट्सेप नमर पर उस पर कॉंटेक्ट करके मिलेंगी आज की क्लास जैसा मैंने कहा बेस्ट ऑन आपका आईजी सी ए आर्स लेबस जो इसप ढूट भी की बुक को कवर कीजिए तो यासा आपके लिए आज ही से में कोशिश करूँगी कि आज नाइट में 10-11 तक आपके लिए एक घंटे है जो लेंदी क्वेस्टन की क्लास करवाई जाये चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर जो हमारा पहला के पहले आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है मैं बता दू कि यह है क्या आपको अपकमिंग एक्जाम के लिए इसकी क्या जुरुरत होने वाली है तो आप सभी को 2019 का नोटिफिकेशन तो याद ही होगा रेलवे का जब पेपर हुआ था जुलाई और यहां पर जिन भी लोगोंने पेपर दिया था आप यह अलग अलग जगहें मेरी जान पहचान पहचान के चाहिए अभी उनसे में कॉंट्रेक्ट में हूं वह सारे लोगों का सेलेक्शन उस ताइम पेपर का जो फॉर्म एट था बहुत ईजी आया था पेपर बच्चों ने जिन भी बच्चों ने EMS का पेपर दे रखा था तो उनको railway का पेपर easy लगा था क्यों क्योंकि question बहुत ही अच्छे आये थे जादना lengthy question नहीं आये थे क्या वो चीज इस वार फिर से होगी let's say जब अभी notification है जो confirm नहीं हुआ है बट इस साल वैकेंसी आने के chances हैं 1000 प्लस वैकेंसी रहने वाली हैं बहुत जल्दी आपको notification भी अक्टूर और नमबर तक update कर दिया जाएगा जो भी लोग बेट कर रहे हैं तो आप अक्टूर नमबर को ही अपनी exam की तैयारी ना करें अभी से अपनी exam के लिए prepared रहें जैसा है यहां पर आपको जब भी एक स्लेवस को लेकर हिंट मिल जाती है तो आपको तैयारी करना थोड़ा सा इजी हो जाता है आए मैंने स्लेवस है जो last 2019 का स्लेवस है जो आपको बता है कि आपको अभी से prepared है जो रहना है क्योंकि जब भी government के exam होते स्पेसली रेलवेर एंस के तो स्लेवस को बारबार चेंज नहीं किया जाता है उसी स्लेवस को follow किया जाता है तो यहां पर भी आप मान के चलिए कि आपको 70% nursing आएगी GK आएगा 10 नंबर का 10 नंबर में आपकी reasoning वगेरा हो जाएगी जनरल साइंस आएगी तो यहां पर आपको basic मिला के अधी हम बात करें तो 100 question आते हैं कितने 100 question आते हैं ESIC में 125 आते थे फिर 150 आये लेकिन railway में अभी तक जितने भी paper हुए समय 100 question आये 100 नंबर के negative marking भी इस तरीके के exams में आपकी होती है और अधी आप जब तैयारी कर रहे हैं तो आप 40% minimum marks है जो qualifying marks है चाहिए पड़ते हैं अब उससे ज्यादा आएंगे तभी selection होगा और अभी तो हम बात करें बहुत दिनों से central government की vacancy कामा रही है और बहुत सारे बच्चे करना चाहते हैं तो उनके लिए मैं बता दूं कि upcoming time में आपको बहुत सारी vacancy जाने वाली है रेडी रही है आप लोग में daily आपको एक जो भी class लेती हूं उसमें remind करा देती हूं कि आपको upcoming time में बहुत वेकेंजी nvs, bssb, igcar, nhm जो अलग-अलग जगह हैं जो फिलफ हो रही itbp, bsf इन जगहों के तो form हैं जो भर चुके हैं जो इतनी जगह मैंने हाँ पर आपको in list करके बताई हैं इन सभी जगहों के तो हैं जो form भर चुके हैं अब यदि हम बात करें upcoming time में तो post कहां पर आ सकती हैं upcoming नौरसेर तो हर साल होता है आपका बहुत सारे लोग इसके लि पर इस लेक्शन भी ले रहे हैं दूसरा यहां पर अभी upcoming time में आपको railway की वेकेंसी के अलावा PGI में वेकेंसी आ सकती हैं GMCH में भी आ सकती हैं आपकी post MP में जो group 5 की तैयारी कर रहे हैं वो करते रहे हैं आपको notification बहुत जल्दी release कर दिया जाएगा PGI हो गया कि PGI में हो सकती हैं UPUMS में exam होने के chances हैं उप्तेर्ज उत्राखंड का यहां पे भी आपको paper होना है त्रिपुरा में CHO की वेकेंसी आने के chances हैं कुल में लाके आपको एदियाम maximum total vacancy की बात करें तो 12,000 से जादा post है जो आने की उम्मीद है अभी और जिसमें से आपकी पास से 6,000 तो है जो आई चुकी है और लेड़ी बिहार का notification अभी release हुआ है तो आपको अपने अंदर इतनी ही है जो धहरे रखना होगा कि आपके बह हार में A&M से लेके CHO के अभी recent में सभी based on exam के थ्रोई selection हो रहे हैं तो आप इन सब चीजों के लिए ready रहे हैं जिसने notification है उस दिन के भरोसे तो लावैठी है आप लोग अपनी तैयारी को continue करके रखें तो जो भी लोग यह अलग-अलग vacancies के लिए तैयारी कर रहे हैं classes तो आप join करते ही है चैनल पर कभी भी start की जाती है जब भी classes होती है उनके लिए अच्छी चीज़े इस पेस्टी जो सेंट्रल गवर्मेंट का एक्जाम देने वाले हैं उनके लिए मेभी अल्टरनेट और डेली नाइट में 9-10 यहां पर मैं टाइमिंग मैंने इसली बता दी कि आपको वेट ना करना पड़े 9-10 आपको मौस भी और सॉंडर्स की उसमें से questions आपको solve करवाए जाएंगे based on your slavers based on your topics आप जो भी topics से start करना चाहे थे मुझे आज बता दीजी आज रात से ही आपकी classes start करवा दी जाएगी और जिनका DSSB, NBS या फिर upcoming state level exam के लिए आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए classes आपकी daily होती है उसमें आपको कोई भी सोचने की ज़रुरत ही नहीं है और जो भी लोग DHS, NHM, PGI या CHO के लिए तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए book आ गई है flip card से आप book जा के order कीजिए अभी I think कुछ discount भी add किया गया है वाप क्योंकि मैंने आज चेक नहीं किया है इसलिए तो flip card से भी book आप order कर सकते हैं और direct है जो मेरे whatsapp number के दो भी आप book को order कर सकते हैं बहुत ही अच्छी है जिन भी लोगों के पास गई है उनके messages है जो बहुत ही अच्छे-च्छे message आ रहा है किसी दिन आपको free time में सबके message भी screen पर दिखाए जाएंगे तो यहां पर चली आज की class को start करते हैं तो आज से आप लोग रात में ready रही है नो बजे से आपको four liner five liner question है जो solve करवाए जाएंगे start किया जाएगा आपके body की किसी particular system को लेके one week तक पर्टिकुलर system की class भी रहेगे चीज भी मैंने आपको इसलिए बता दी ताकि आपको कोई वी डाव ना हो जो भी class होगी जो भी किसी particular system को body के लेके class होगी माल लीजिए हम digestive system को पढ़ेंगे तो digestive system की anatomy physiology और उसकी diseases को है जो क्या करेंगे cover करेंगे इस तरीके से हैं जो classes start की जाएंगे आद रात से नौ से दस आपकी एक गंटे की class रहेगी मॉस्वी मॉस्वी की प्रिफर की जाएगे इसमें सॉंदर्स की होगी लिपन कोट की वोग होगी तो इन वोक्स का preference है जो यहां पर लिया जाएगा तो जो भी लोग बुक PDF या कुछ भी study से लेट करते questions किया है अभी हाल फिलाल में आया हुआ है नरसें एक्जाम में इसलिए यहां पर जो पहला question add किया है वो क्या है वाट इस पॉपुलेशन ओफ रूरल इंडिया एस पर 2011 सैंसर्स 2011 में जो जनगर्णा हुई थी उसके बाद अभी तक जनगर्णा नहीं हुई है एस एस डिटा से काम चल रहा है 2011 में जनगर्णा हुई थी उस समय में रूरल इंडिया है रूरल इंडिया का मतला में जो गाहों के छेत्र हैं वहाँ पर जनता कितनी थी about 833 ऐबाउटी सेवैंहंड़ेंडर्सऐटी 30 मिलियन कितनी जंता थी 2011 की CENSUS के इकॉर्डिंग रूरल इंडिया की इन हम बात करें तो घुचान कितनी कितनी थी 1210.10 million अभी हाल फिलाल में कितनी है 140 करोड जनता है कितनी 140 करोड जनता है जिसके यदि एक्जाम में पूझे हैं कि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाला देश अभी कौन है वहमारा इंडिया ही है यहाँ पर जो 2011 के अकॉर्डेंग यादि पूझे रूरल एरिया की जनता तो कितनी थी 833 billion अभी यहाँ पर जो आपको एक्जाम में एक और question आता है कि जो रेजिस्टरार जनरल है जो रेजिस्टरार जनरल और Census Commissioner of India थे 2011 में उस टाइम पर जब जनगर्णा हुई थी तो यह 15 नंबर की जनगर्णा थी याद रखना है कौनसी जनगर्णा थी 15 नंबर की और यहाँ पर जो जनगर्णा हुई थी इसको दो फेज में किया गया था फर्स्ट फेज थी हाउस लिस्टिंग फेज जो कि एक अप्रेल 2010 से चली थी और दूसरी फेज थी नौ से 28 फरवरी 2011 तक चली थी तो यहाँ पर टोटल मिला कि 2010-11 की वीच में लेकिन 2011 है जो कंसीडर किया जाता है हर 10 साल में जनगर्णा है जो की जाती है जनगर्णा का मतल सेंस और जब पॉपूलेशन की स्टडी की जाती है तो वह क्या कहलाती है डेमोग्राफी नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ब्लीडिंग फॉम और इंटू दा जनाइटल ट्रेक्ट आफ्टर 28 वीक और प्रेग्नेंसी वर्ट पॉर्थ वर्थ ऑप दवेबी इस नोन एज यह वहती प्यारा साथ फैमस क्वेश्चन है क्वेश्चन में कहा गया है कि ब्लीडिंग होती है जनाइटल ट्रेक्ट से यू ये तया है मतलब किए पार्टम ये पीप अच्पर पोस्थ पार्टम हेम्रेज क्या कहलागाइगा ठाइस प्रेग्शन की ने प्रेग्नेंसी के रामत्त हो गए लेके красивे होने कंए दियुब वलीडिंग होती उसको क्या कहेंगे जहना वो कहला है एंटी पार्टम हैंड रिजन होता है प्लेसेंटा प्री व्यायं प्लेसेंटा में यह सॉन जाइए उसकी लाफ़ेंस हो जाए लोवर ने परोप् chỉ होता थैनिटंटा का सेपरेट होना एंटी निppen लेसेंटा अन क्वात करें कॉमन रिजन क्या होता है प्लेसेंटा प्रीवी है जिसको हम कहा सकते हैं कि पैनलेस वेजायल ब्लीडिंग और जनाइटल ट्रेक्ट से आफ्टर ट्विक की प्रेगनेंसी के बाद जेस्टेशनल पीरेट के बाद यह दी ब्लीडिंग होती है तो क्या कहला का एंटी पार्ट ब्लीड प्रेट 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 और यूट्र ब्लीड वेजन होता है कि अट वह पर कॉन्ट्रेक्शन आने चाहिए वो नहीं आएंगे अग्ला कॉस्टेश्टन है यापर है जब कनेक्शन बिट्वीन अमलाइकल वैन इंफिर वैनक एवा इंद फीटल लाइव इस ओनेक की गई अमलाइकल वैन और इंफिर्यर वैनक thinking वीज के लांगा वेन वो क्या कहला है अगयर डेक्टर्श वीनसस डेक्टर्श अर्ट और आर्टरी या फिर अम्लाइकल आर्ट्री क्या कहलाए गई यहां पर बात की जा रही है कि आपनेक्षाल वैन और इंफिरियर वैनके वीज का चनेक्शन फीतल लाइफ मतलब जब बेभी है कहाँ पर गर्व में यूटरस में है उस समाइटो जो एकनेक्शन अम्लाइकल बेंड तो इंफिर वेना के बार की बीच में होगा, कहला हैगा, Ductus Venosus. क्या कहला हैगा, Ductus Venosus. Next one, in the second stage of labor, which of the following injection is given to improve the uterine contraction, labor की दूसरी stage में, कौन सा injection दिया जाएगा, इसके का uterine contraction अच्छे से आए, प्रॉपर लिया है, Dicepam, Oxytocin, Mithargin, या फिन अनब्दियव, कौन सा injection देंगे, हम second stage of labor की बात की जा रही है, तो आपको यहाँ पे, बेज़िज़ा केकी अंसर करना है, वो क्या है, वो Oxytocin, Oxytocin क्यों दिया जाना है, कि पहली stage में तो proper contraction आ रहे हैं, लेकिन contraction second stage में क्या है, बेबी बाहर आता है, पीटल expulsion stage कहलाती है, लेकिन हाँ पर after that stage, placenta अंदर ही रह सकता है, return placenta हो सकता है, PPS की condition डेवलप हो सकती है, तो उससे सब को manage करने के लिए, क्या दिया जाएगा, Oxytocin, इसके कारण contraction तो proper आए ही, बेबी के बाहर आने के बाहर आने के बाहर है, जो within 30, sorry, 15 से 30 मिनिट के अंदर, placenta भी बाहर आ जाए है, यदि placenta 30 मिनिट के अंदर तक बाहर नहीं आता, expulsion नहीं होता है, placenta का तीसरी stage है जो की, तो यहाँ पर उस condition को कहा जाता है, क्या, return placenta, क्या खहलाएगा, return placenta, collection of mucus into the fallopian tube is called, यदि fallopian tube में mucus का collection हो जाए, यदि fluid filter हो जाए, तो आप उसको क्या कहेंगे, salpingitis, hydrosalping, fallotubitis, यदि फैलो फैलो, क्या टर्मेह पर आप यूज करेंगे, यदि fallopian tube में mucus का collection हो जाता है, तो, यदि fallopian tube में mucus collect होता है, तब word यहाँ पर use क्या किया जाएगा, क्या use करेंगे आप, तब यदि वर्ड कहलाएगा, क्या hydrosalping, salpingitis का मतलब तो क्या होगा, inflammation होना, infection होना, किसमें, fallopian tube में, लेकिन यहाँ आप पर यदि fluid collect होता है, mucus की जगह, यदि एक्जाम में आपको fluid भी दे दें, तब भी आप क्या कह सकते हैं, hydrosalping, hydrosalping का मतलब क्या है यहाँ पर, की fallopian tube है, जिसको आप uterine tube के नाम से भी जानते हैं, उसमें fluid filled up हो जाए, mucus filled up हो जाए, तब यहाँ पर जो term use किया जाएगा, वो क्या कहलाएगा, हो कहलाएगा, hydrosalping, salpingitis का मतलब होगा, infection or inflammation होना है, fallopian tube में, next one, inflammation of obri is termed है, यदि obri में inflammation होता है, तब क्या term use करेंगे आप, uporitis, hydrosil, salpingitis, यह फर uperectomy, क्या वाइड यूस किया जाएगा, टॉमी बर्ड जुड़ जाएगा, मतलब कुछ ना कुछ चीज काट के अलग की जानी है, अब यहाँ पर uporitis, और uporectomy, uporitis का मतलब होगा, यहाँ पर obri में infection inflammation होना, उसके कई regions हो सकते हैं, अधि obri में infection inflammation होता है, तो जो, एग बनने की process होती हुँ, तो यहाँ पर जो word यूज किया जा रहा है, कि obri में infection inflammation है, यह आपको itis bird पीछे जुड़ा होगा देख जाए, और इस तरीके से question आए, तो आपको वेज़े जगों के choose करना है, क्या, uporitis, क्या करना है, uporitis, uporectomy का मतलब होता है, surgically obri को remove करना, next one, physical changes occur during puberty include, puberty में क्या physical changes देखने को मिलेंगे, breast development, growth of pubic and axillary hair, menstruation, या फिर all of the above, क्या physical changes देखने को मिलेंगे during the puberty, puberty में secondary sexual characteristics develop होगे, breast development होगा, pubic और axillary hair भी होगे, menstruation start होगे, इसको आप minority कहेंगे, that means यहाँ पर puberty में इस सभी चीज़ें देखने को मिलेंगी, क्या होगा, puberty में इस सभी चीज़ें जो देखने को मिलेंगी, the source of HCG is the, HCG जो की hormone है, या तो यह pregnancy में होगा, या फिर कुछ कार्सीनो जैने कि स्टेज development होगी, तब होगा, तो यहाँ पर अधी HCG hormone का source पूँचा है, मतलब यह बनेगा कहाँ पर, तो options हैं यहाँ पर, एंगेंस लेयर, साइटो ट्रोफोब्लास्ट, सिंक्स्टो ट्रोफोब्लास्ट, यह पर कोरियोन, तो HCG hormone ही, आपके जब urine pregnancy test किया जाता है, blood test किया जाता है, तो सबसे पहले detect होता है, कि आप pregnant हैं, दूसरी चीज़े हाँ पर, HCG को जो बनाने वाली cells है, वो कौन सी है, वो सिंक्टो ट्रोफोब्लास्ट सेल्स, as early as, यह सबसे पहले detect तो blood में होता है, लेकिन, यदि घर पे जो लोग test करते हैं, तो वो UPT करते हैं, उरिन pregnancy test कितरों पता करते हैं, तो यह hormone क्या है, HCG hormone, या तो यह pregnancy में तो रहता है, यह confirm करने के लिए pregnancy में रहेगा, कभी-कभी किसी किसी में, यदि टू मन तक periods नहीं है, यूपीटी किया, लेकिन test negative आया, बेभी 6 वीक, 10 वीक्स तक हो जाते हैं, test negative आया, तब blood test करके confirm किया जाता है, यह सब्सक्राइब कि यूरीन में HCG का लेवल है, जो कम रहता है, इसलिए, rare cases में होता है, generally one and a half month तक है, जो most of the cases में find out हो जाएगा, HCG को जो बनाने वाली cells है, वो क्या है, वो सिंक्टो टॉफोब्लास्ट चैल्ल्स, क्या है, सिंक्टो टॉफोब्लास्ट चैल्स, next question यहाँ पर, which hormones play an important role in significant proliferation of fat around the breast, कोल सा hormone है, जो एक अपना role play करेगा, कि जो breast के चारों तरफ fat का deposition हो रहा है, उसके लिए, estrogen, progesterone, FSH, यह पर टेस्टेस्टेरोन, यहाँ पर आपको option दिये हुए है, आप लोग भी बताइए, कि जो breast के चारों तरफ females में fat develop होता है, proliferate होगा fat, उसका region कौन सा hormone हो सकता है, यहाँ पर जो hormone responsible होगा, fat deposition के लिए breast के चारों तरफ, वो कौन सा होगा, वो कहला का estrogen hormone, जिसको इस hormone को female का जो reproductive, जो यहाँ पर sex hormone के नाम से भी आप इसको जान सकते हैं, जैसे male का होता है testosterone, जैसे female में क्या होगा estrogen hormone, यहाँ पर आपको याद रखना है, कि यह कही hormone है, जो secondary sexual characteristics से लेके, pregnancy conceive करने के लिए हरे एक परीके से अपना important role play करेगा, इसको female sex hormone के नाम से भी जाना जाता है, next one, starting a menstrual cycle before the age of 10 years, generally जो periods start होते हैं, menstrual cycle start होती है, after 13 years के बाद होती, 13 साल के उमर के बाद, लेकिन यह यह 13 साल के, sorry, 10 साल के पहले ही आ जाए, तब इसको क्या term use किया रहेंगे, post cautious, precautious, abnorme, dysmenorrhea, abnorme का तो मतलब होता है, absence रहना periods का, dysmenorrhea का मतलब होता है, painful periods, अब यहांपर precautious और post cautious, यहां पर before पूछा है, मतलब pre की बात की जा रही है, before 10 years के the periods, आना start हो जाते हैं, गल्स चाहिब है, तब टर्म यूज करेंगे हम क्या, precautious, क्या, precautious है, जो टर्म हैं यहां पर यूज किया जाएगा, clear है, और यह most of the cases में, जो में रिजन हैं भी nowadays पहले, सब इस तरीके की conditions कम develop होती थी, but nowadays हम recent में बात करें, तो most of the girls child में हैं तो, post-cocious की condition हो सकती है, precautious की वह इस लिए, क्योंकि जो खान पान है, रहन साहन है, उसका असर इन सब चीजों पर भी पड़ता है, इगला question है यहापर, endocrinological changes सकर, during menopause include, except, menopause में मतलब, periods permanently stop होते हैं, उस time पर, endocrinological मतलब, hormonal changes देखने को मिलेंगे, सभी किसी एक को छोड़कर, fall in serum esteroidal level, fall in FSH level, increase in luteinizing level, या फिर, increase level of endrosan, menopause में सभी changes देखने को मिलेंगे, किसी एक को छोड़कर, serum esteroidal level का level, बढ़ेगा, sorry, कम होगा, कम होगा, किसी लिए, जो osteoporosis की condition भी होती है, जो menopausal, वो मेंना उनको जादा होती है, FSH का level क्या होगा, यह बढ़ेगा, गटेगा नहीं, increase होगा, lhb, level of endrosan भी बढ़ेगा, लेकिन यहाँ पर कहा, accept, तो होगा, fall in FSH level, FSH का level है, जो, क्या होगा, गड़ेगा नहीं, decrease नहीं होगा, क्या होगा, बढ़ेगा, तो यहाँ पर आपका answer क्या हो, B, next one, after menopause, increased facial hair growth, अकस due to, menopause के बाद, facial hair growth है, जो देखने को मिलेगी, जो old 55 year के बाद, आप किसी lady को देखे, इसके face पर आपको थोड़े hair देखने को मिलेगी, but nowadays, बहुत जादा advanced technology है, तो laser के थो भी remove करवा लेते हैं, लेकिन, जो facial hair growth है, जो देखने को मिल रही है, menopausal woman में, इसका reason क्या है, fall in FSH level, increase in LH level, decrease estrogen androgen ratio, या पर decrease androgen level, क्या देखने को मिलेगा, menopausal woman में, facial hair growth का reason क्या हो सकता है, जो reason होगा वो एक ही, estrogen का level तो कम होता है, जैसे menopausal आते हैं, androgen का level बढ़ने लगता है, तो एक जो ratio, androgen क्या है, male sex hormone है, जो एक कम मात्रा में, female में भी पाया जाता है, testosterone तो है ही, लेकिन androgen भी रहेगा, तो androgen क्या करता है, दाड़ी कुछे लाने का काम करता है, लेकिन एदी, female में यह hormone का level ना के बराबर होता है, लेकिन एदी यह बढ़ जा, इसका ratio, तो facial hair growth होता है, जो आने start हो सकती है, एक simple सा logic है, और कुछ नहीं है, next one, प्यूबर्टी में, प्यूबर्टी ओवी, आप्टर प्यूबर्टी मतलब, पेरियर्ट साना start होगा, लेकिन सेक्षल करेक्रिस्टिक डेवलप हो गाए, आप्टर बैट, उस्चिव पॉरस होने के चांसे कम होगे, यदि मॉटा है, कोई भी परसन तो ओवीज है, तो इसका रीजन क्या होगा, फॉलन एपसेच लेवल, फॉलन लेच लेवल, कंजर्वेशन, सॉरी, कंवर्जन औफ पोर एंडोजन इंटू एस्टोजन, यह पर कंवर्जन औफ मॉर एस्टोजन इंटू अंडोजन, क्या रीजन है जो हो सकता है, अप्र पुबर्टी, ओवी पेसेंट को ओस्टिव पोरस होने के चांसे, कम हो सकते हैं, क्यों इन में, मॉर कंजर्व होगा, एंडोजन इंटो एस्टोजन में, क्या होगा, कनवर सक एंडोजन इंटो एस्टोजन, इस्टोजन, थुबर्टी, रीजिए फिद उन इन ऐंडोज़कर, मांटलब यह पर क्या होगा, और मनोज़ज दर्में, अबसै nationalियन इंटम्, कितनी उम्र के लिए यहां पर मैनोपॉज को डिले मैनोपॉज के नाथ से जाना जाएगा पचास साल के बाद मैनोपॉज आना स्टार्ट हो मतलब परमनेटली पीरिट्स आना स्टॉप हो जाएगे लेकिन डिले की बात की जा रही है तो डिले का रीजन क्या होगा जब उम्र 55 साल तक हो जाए तब तक periods आना इस्टो अपना उसको क्या कहेंगे हम delayed menopause क्या कहेंगे delayed menopause what is the normal color of hemniotic fluid when the bag of water is ruptured तो यदी bag of water ruptured होता है तो यहाँ पर hemniotic fluid का color इसा होगा normal की बात की जा रही है ना कि post term pregnancy की आरच in compatibility की किसी भी तरीके की नहीं साब साब कहा है normal hemniotic fluid का color कैसा होगा clear होगा greenness होगा brownness होगा की golden होगा अब यहाँ पर 4 option में से आपका answer क्या होगा तो सबसे पहली चीज hemniotic fluid है जो clear concise color का होगा मतलब कैसा बल्कुल clear होगा इसमें यदी greenness color है brownness color है that means कुछ न कुछ abnormalities तो develop होई है जरूर होई है तो यदी normal truth है तब आप क्या कहेंगे कि यह क्या है clear है लेकिन hemniotic fluid में color के कारण कुछ abnormalities की बात आती है green color का होता है यदी hemniotic fluid green color का है that means क्या है meconium stand baby का जो first passing stool वो उसमें आ गया तो green हो गया golden है मतलब मा को arch incompatibility है ऐसे केस में as soon as बच्चा deliver होता है और cod clamp cut की जाती early cod clamping की जाती है कि मा की जो antibody है वो बच्चे में transfer ना हो पाए यदी greenness yellow color का है मतलब बच्चा post maturely पैदा हुआ है that means 42 week की pregnancy के बाद बच्चा पैदा हुआ है तो greenness yellow रहेगा जैसे जैसे 35 week की pregnancy के बाद जैसे जैसे weeks बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे amniotic fluid का कम है जो level है कम होते जाएगे जिसको हम AFI index कहेंगे amniotic fluid index कहेंगे जैसे जैसे pregnancy 35 week के आगे जाएगी AFI index कम होते जाएगा और hydromnias होने के chances बढ़ जाएंगे post mature pregnancy में hydromnias होने के chances जाता रहेंगे और यहाँ पर यदि dark red color का आता है amniotic fluid that means कुछ ना कुछ accidental bleeding होई है यदि tobacco juicy ऐसा तबाकू का जो color होता है brownness type कर रहेगा amniotic fluid that means baby जो fetus है उसकी death uterus में ही हो चुकी intra uterine death baby की death है वो कहां हो गई ही uterus में ही हो गई है तब amniotic fluid का color brown रहेगा और in case in case आप बहुत सारे cases सुनते हैं कि यदि मा के uterus में बच्चे की death हो जाती है और यदि जो बच्चे death हुआ है उसको within 24 hour के बाहर नहीं निकाला जाता है तो मा को infection फैलना स्टार्ट हो जाता है मा को septicemia होने के chances बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं next is inflammation of the fallopian tube इस तो fallopian tube का inflammation क्या कहलाएगा option में है यहाँ पर salpingitis, endometritis, servicitis या provisionitis तो यहाँ पर जो fallopian tube जिसको आप uterine tube के नाम से भी जानते हैं तो इसके infection inflammation को आप क्या कहेंगे salpingitis क्या कहेंगे salpingitis तो यहाँ पर आपका अंसर होगा salpingitis next one is which stage of perpirium period is called remote stage यह question हमने कुछ दिन पहले भी पढ़ा था कि perpirium period में remote stage कौन सी कहलाएगी within 24 hour after the child birth early up to 7 days यह फिर अपनो 6 week यह फिर ननवती अब perpirium period में remote stage कौन सी कहलाएगी तो remote stage कहलाथी up to 6 week तक की कितनी 6 week तक की अब है यहाँ पर stage होती है perpirium period की perpirium period की तीन stage होती है immediate perpirium मतला पहले 24 गंट गा first 24 hour after perturation baby की delivery होने की process क्या कहलाएगी birth जो vaginal birth है या फिर जन्म देने की जो प्रक्रिया है वो कहलाती है parturation तो यहाँ पर 24 hour जो first 24 hour है कहलाएगा parturation के बाद का immediate perpirium period early perpirium होगा first week का first week का remote perpirium होगा जब तक जो 6 week का पूरा duration दिया जाता है perpirium period को तो वो कहलाएगा postpartum period और perpirium period remote perpirium period जो की up to 6 week तक का रहेगा जिसमें माके जनाइटल और गन से बापिस से reward weight नहीं हो जाते हैं वो time period next one is the failure of uterus to its normal sizes यदि in case कि CV region से uterus बापिस से अपने सेप में नहीं जाती है तो वो क्या कहलाएगी involution, sub involution, reduction या पर all of the above involution का मतलब तो है कि बापिस से reward weight हो जाना non pregnant stage में मतलब pregnancy नहीं है जब non pregnant stage है तो uterus का बजन होता है 60 gram तक लेकिन pregnancy में 1000-1100 gram तक हो जाता है अब यहां पर delivery के बाद fetus बाहर आ गया, placenta बाहर आ गया, amniotic fluid बाहर हो गया तो 5 kg तक बेट तो तुरंती घट जाता है अब यहां पर uterus का बजन जो कि एक elastic way में बढ़ती जाती है जैसे जैसे gestational period बढ़ता है वैसे तो नॉर्मल से reward weight होगी और इसको time लग जाता है पूरी body के जो reproductive organ उपको six week टक है जिस period को हम कहते हैं पर-periorum or spartum period तो यदि uterus बापिस से reward weight नहीं हो पाती है तो हम इसको कहेंगे sub involution क्या कहेंगे sub involution और इस sub involution देखने को इसके तीन से जादा बच्चे हुए हो twin pregnancy में जिसमें uterus over distanted रही हो ill maternal health मा की health सही नहीं हो segerial section uterine prolapse aggravating factors इन सभी cases में क्या होगा uterus को बापिस से reward weight होने में time लग जाता है या फिर uterus reward weight नहीं होगी clear a case of 28 week of pregnancy with pain and bleeding diagnosis is 28 week की pregnancy ये pain हो रहा है bleeding हो रही है तो ये क्या diagnose होगा premature labor diagnose होगा threatened abortion होगा placenta previa होगा कि accidental hemorrhage होगा तो यहाँ पर 28 week की pregnancy already हो चुकी है तो ये abortion के case में नहीं जाएगा यहाँ पर 20 week तर consider किया जाएगा नहीं ये premature labor में जाएगा तो यहाँ पर 28 week की pregnancy है दर्द के साथ bleeding होती है तो ये कहलाएगा आपका accidental hemorrhage क्या कहलाएगा accidental hemorrhage placenta previa आप इसको कह सकते लेकिन जब ये painless which of the following hemoglobin value denotes anemia in a pregnant woman तो pregnant का level pregnant woman में 9% से कम जाता है that means ladies को क्या हुआ है pregnant woman को anemia हुआ है अब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर next one is good attachment sign of breastfeeding are all except good attachment signs अभी ये breastfeeding के किसी एक को छोड़कर baby's mouth widely open lower lip turn inward baby's chin touch the breast after majority of heriola is inside baby's mouth good attachment sign की बात हो रही है जब बच्चा breastfeed करता है तो सभी good attachment sign है किसी एक को छोड़कर तो baby का जो mouth widely open रहेगा lower lip बाहर की तरफ होंगे ना कि अंदर की तरफ baby का चिन मा के breast को टच करेगा और जो ariola का mostly part है वो baby के mouth में रहेगा तो एक good attachment sign होंगे लेकिन यहाँ पर जो एक option है वो lower lip turn inward generally outward बाहर की तरफ होगा चिन firmly touch the breast और यहाँ पर जो बच्चा है अपनी मा को आई contact भी करने की कोसिस करेगा तो इसा भी क्या है good attachment sign है इसके breast feeding के good attachment sign है यहाँ पर नेक्स्ट इस fertilization of two different ovum released in same cycle as known as तो दो different ovum का एक ही cycle में release होना क्या कहलाएगा सुपर फिटेशन, सुपर फीकंडेशन, फीटस अकार्डियाकस, यह पर फीटस पैप्रिकस यहाँ पर जो यदी fertilization हो रहा है दो different ovum का लेकिन एक ही same cycle में एक ही बार की periods आते हैं उसमें दो ovum दो अलग-अलग ovum एक ही बार release होते हैं यह कहलाएगा यह कहलाएगा आपका सुपर फीकंडेशन, क्या कहलाएगा सुपर फीकंडेशन, दूसरा होता है सुपर फिटेशन में मतलब दो different cycle में fertilization होगा, fertilization of two ovum in a different cycle लेकिन एधी fertilization of two ovum in a same cycle तो होगा सुपर फीकंडेशन, सुपर फिटेशन में होगा दो ovum का, दो अलग-अलग different cycle में fertilization यदि सुपर फिटेशन की बात करें तो यहाँ पर एक जो फीटस है उसकी जो जेस्टेशन लेज होगी वो होगी 28 वीक तो यदि दूसरी cycle में fertilization होआ है तो उसमें 4 वीक वो और बात कर रहेगा तो इस तरीके से एक होगा 34 वीक या फिर 24 वीक मान लो या फिर 28 वीक मान लो चार वीक का गयप आप देके इसको समझ सकते हैं कौन सा टर्म यूज किया जाएगा जो की रिफ्रेंस पॉइंट होगा प्रेजेंटिंग पार्ट से लेके पेल्विस के कौडरेंट तक के लिए प्रेजेंटेशन पोजीशन एटिट्यूट या फिल आई क्या पार्ट होग प्रेजेंटेशन प्रेजेंटेशन अब यदि कॉमन लाई फूछते हैं तो लाई क्या है लॉंग एक्सेस ऑप दा फीटस टुजर लॉंग एक्सेस ऑप दा मदर पहलो इस तो एक्या है लाई जनरली तीन टाइप के होती लॉंगिट्यूडनल जो की नॉर्मल है फ्रोथी ट्रांसवर्स जिसमें मल्टी पैराइटी, फ्लेसेंटल प्रीवियर, हाइड्रोम्नियर से उत्राइन अनॉमलीस में दे होगा ओबलेक में बेवी कैसा होगा सीधा जो ओबलेक लाई होगी उसमें बेवी या तो लॉंगिट्यूडनल हो सकता है पर ट्रांसवर्स हो सकता है तो यहां पर हम check कैसे कर सकते हैं तो ultrasonography और x-ray की technique से हम क्या कर सकते हैं find out कर सकते हैं fetal lie यदि common presentation position पूछे तो vertex and cephalic और यदि आप से common lie पूछे तो क्या है longitudinal lie next one is continuation of pregnancy beyond 2 weeks, total 42 weeks of EDD is known as यदि आपको estimated date of delivery दी हुई है nagels rule के according EDD generally दी जाती है तो उसके according 2 weeks जादा हो गए है आपकी pregnancy को तो क्या term यूज किया जाएगा preterm, postterm, precipitate या फिर small for date तो यहां पर जो pregnancy 2 week और जादा हो गए हो 42 weeks से भी जादा की हो गई हो तो वो क्या कहला है जो कहला कि post term pregnancy क्या कहला है कि post term pregnancy full term pregnancy generally 9 month 38 week जनरली इसको 37 week है जो consider किया जाता है और जो EDD expected date of delivery इसको nagels formula से easily calculate किया जाता है ज़िए duration पूछते है और और फ्रेगनेंसी का तो 280 देन और यदि weeks में पूछें तो 40 weeks और यदि ये extent होता है तो क्या है post term pregnancy before 37 week होता है तो preterm pregnancy और यहां पर आपके लिए फिर आता है बेवी का बेट तो बेट पर depend करेगा LBW है कि very low birth weight babies है तो यहां पर नॉर्मल प्रेगनेंसी 280 दिन की होगी यदि इससे जादा जाती है तब भी हम इसको post term pregnancy consider करेंगे नेक्स यहां पर जो topic है post term pregnancy के sign यदि एक्जाम में आता है कि 42 week से ज़्यादा की pregnant मदर है बेबी डिलेवर होगा तो क्या sign होगे बर्निक सजोसा नहीं होगा पूरा amniotic fluid में ही जट जाएगा placental calcification देखने को नहीं मिलेगा इसकेंटी सैफरोन कलेट में कॉनियम होगा और oligohydron neos होगा क्योंकि बेबी क्या होगा है post term overgrown nails नेल साब को बड़े हुए देखने को मिलेगे wrinkled skin of newborn skin fold thickness देखने को नहीं मिलेगे ज़्यादा तो यहां पर आपका जो answer था वो क्या आया था post term pregnancy जब pregnancy 42 वीक से ज़्यादा की हो जाती है precipitate labor जब consider किया जाता है child worth के time पर इसको हम rapid labor भी कहेंगे जो कि first or second stage less than two hour की हो जाती है तो यहां पर आपका जो answer आया था precipitate पूँचने तो इसमें तीन stage होती है sorry, चार stage होती है तो first or second stage less than two hour की हो जाती है in which stage of labor epiziotomy is performed तो epiziotomy और perineotomy किस stage में की जाती है तो जब baby का head क्या हो grounding हो जाए उस time पर क्या किया जाता है epiziotomy की जाती है तो इस कौन सी stage होगी first, second, third, fourth तो इस stage होगी हो कौन सी होगी होगी second stage of labor जिस time पर epiziotomy और perineotomy की जाती है generally एक cut लगाया जाता है आपका vagina और रेनस के बीच में next one is all of the sign and symptom of PPH except postpartum hemorrhage के सभी sign है किसी एक को छोड़कर decreased BP, increased BP, increased heart rate after uncontrolled bleeding सभी sign है किसी एक को छोड़कर तो जो PPH की situation है इसमें आपका blood pressure नहीं बढ़ेगा वलकि क्या होगा? कम होगा जब blood loss more than 50 ml से भी 50 ml से भी जादा हो जाएगा तो हम उसको क्या कहेंगे primary PPH और वो भी within 24 hour में लेकिन जब यह दी placental expulsion की बाद से लेके 24 hours दे 6 week तक की delivery जो postpartum hemorrhage होगा उसको हम क्या कहेंगे secondary PPH normal delivery vaginal में क्या माना जाता है 50 ml से जाता हूँ यहाँ पर यदी cause आते हैं exam में तो uterine atony laceration and inversion of uterus से क्या है cause है most common cause होता है uterine atony अब चार नहती याद रखना है uterine, tissue, trauma, thrombin torn का मतलब है uterine atonicity, tissue का मतलब है uterine placenta जोकि most common cause secondary PPH के लिए primary के लिए पूँचे तो uterine atonicity और secondary के लिए पूँचें तो return placenta फिर आता है trauma trauma कुछ भी trauma genital tract, inverted uterus कुछ भी trauma हो सकता है last is thrombin divc, coagulopathy जो कि क्या है most common reason है किस के लिए PPH के लिए तो यहाँ पर आपका answer क्या होगा he increased the blood pressure क्योंकि जो PPH की situation है इसमें blood pressure कभी भी नहीं बढ़ेगा next है हाँ पर PPH का treatment तो oxytosin दिया जाएगा IV दिया जाएगा methargym, bimanual massage की जाएगी uterus की next one is if a woman has got not begun to menstruate till 16 year of age it's known as तो यदी कोई female 16 साल की age तक उसके menstruation एक भी बार कभी बार नहीं आए तो उसको उन क्या कहेंगे primary amnorea, secondary amnorea, dysmenorea फर polymenorrhasia कोई woman यदी 16 साल तक की age हो गई है और उसके अभी तक periods नहीं आए है menstruation नहीं हुआ है हम उसको क्या कहेंगे primary amnorea क्या कहेंगे primary amnorea और जब यदी menstruation, menstruation क्या हो जाए 6 मन्त के लिए absent हो जाए regular cycle किसी की मान लीजिए जनवरी से जून तक continue menstruation cycle आई लेकिन जून से क्या हो गई disturb हो गई एक महीने आई दो महीने नहीं आई फिर से आज आती है इसको क्या कहेंगे secondary amnorea यहापर कुछ टर्व menstrual disorder को लेके oligomanorea that means interval generally 5 days का होता है 30 days का होता है 28 days का अलग-अलग females की अलग-अलग menstruation cycle होती है तो oligomanorea को तब consider किया जाएगा जब जो interval every 28 days में monthly cycle है वो कित कवा है 35 days के जादा में आए polymer less than 21 days में menstruation यहाँ है बहुत जादा जो regular interval है उसमें बहुत जादा bleeding होना यहाँ पर एक क्या है terminology है जो आपको exam में आ सकती है नेक्स्ट है हाँ पर when uterine contraction occurring after 20 week of gestational and before 37 completed week of gestation it's known as जदी contraction है uterine contraction 10 week की pregnancy के बाद gestational period के बाद लेकिन 37 completed week के पहले आते है तब उसको क्या कहेंगे preterm labor, precipitate labor, postterm pregnancy, अफिन अनब्दी अबब क्या technology यूज की जाएगे कि pregnancy कितनी है 20 week का gestational period है लेकिन 37 week complete नहीं हुए है तो terminology हो जो कि वो क्या कहला है preterm labor 37 complete week नहीं हुए है 20 week के बाद है 23 week के बाद है but before 37 completed week तो क्या कहला है preterm labor preterm labor term pregnancy कब कहलाती है जब 49 से 40 week का baby हो early term 37 to 39 weeks late term late preterm होंगे जो babies 34 से less than 37 week के पहले ही deliver हो गए हूँ very preterm जो की 28 से 32 week के पहले हो गए हूँ जो 28 week के पहले ही deliver हो गए हूँ उनको क्या कहते है extremely pre-birth babies नेको क्या क्या कर जो टो कर सकते हैं तो पूश्पॉण कर सकते हैं तो पर एकोड़ा सा डेलिय कर सकते हैं ऍपानों प्रियूर्ट्प्राइजंद करें subconscious medicine होंगे टोको-लाइटेक agent क्या करते हैं जो muscles contraction उसको क्या करते हैं इनिवीट करते हैं तो क्या किया जाता प्रेग्नेंसी जो प्रिटम प्रेग्नेंसी उनों को स्थ थर्म बनाने के लिए use किया जाएगा फिर थोड़ा सा डेले करने के लिए use किया जाएगा next one is bubbler assessment is used in which priority of pregnancy तो bubbler assessment period of pregnancy में क्यों use किया जाता है antinatal, intranatal, postnatal या फिर none of the above तो bubbler assessment किया जाता है कब pregnancy के period में तो इसका मतलब क्या है तो वो पोस्ट नेडल assessment, breast, uterus, ballers, bladder, locia, episiotomy इस अभी चीज़ें किसमें चेक की जाती है bubbler assessment में तो यहां पर आपका answer क्या होगा पोस्ट नेडल pregnancy में after the delivery postpartum period में breast check किये जाएगे uterus, bubbles, bladder, locia और episiotomy उसी section हुआ तो वो चैक है जो किया जाएगा इसको हम क्या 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 खें है बबलर assessment जो कि किस के लिए helpful पोस्ट नेडल pregnancy के लिए sorry postnatal period के लिए next one is delay cord clamping is contraindicated in delay cord clamping किस case में contraindicate रहेगी option में baby born to anemic mother, rh incompatibility, baby birth weight more than 2.8 kg तो जो यहाँ पर clamping है delay cord clamping है इसके क्या contraindication होंगे तो वो और रह इंकमपेटिबिल्टी यह दी हमने as soon as possible रह इंकमपेटिबिल्टी या फिर cord को cut नहीं किया delay किया क्या होने के chance दो सूंगे रह इंकमपेटिबिल्टी क्योंकि जो mother की antibody है वो fetus में transfer हो जाएंगी तो उसको prevent करने के लिए क्या किया जाता है mother की जो antibody है baby में deliver ना हो पाएं तो उसके लिए हाँ पर क्या माला जाता है डिले cord करते मिनको clamp को है जो Contra Indicate माला जाता है Contra Indicate का मतला में कि delay माला जाता है ऐसे case में मैं early cord clamping करना है इस समदर की antibody वेवी में transfer ना हो पाएं Next one is it is defined as the time from the delivery of the placenta through the first few weeks after the delivery कुछ time period है इसमें placenta की delivery इसके बाद के लेके कुछ हपते तक कहलाएंगे पर्पीरियम अंटी नेटल पीरियेड लोचिया फिर पायरेक्सिया क्या टर्म यहां पर यूज किया जाएगा तो वो गया है पर पर्पीरियम 6 weeks after birth of the baby 6 हपते होते हैं बेभी deliver होने के बाद के उसके क्या कहते हैं पर्पीरियम पीरियेड अब पर्पीरियम पायरेक्सिया का मतलब है की fever आ जाएगा कॉस कुछ भी हो सकता है UTI हो सकता है pulmonary infection हो सकता है septic pelvic thrombus plevitis कुछ भी region है जो infection के लिए हो सकता है जिसकों क्या कहें के पर्पीरियल पायरेक्सिया next one is let down reflex is also known है तो let down reflex का दूसरा नाम क्या है sucking milk ejection rootling या पर milk secreting reflex तो जो यहां पर आपका right answer होगा वो क्या होगा वो होगा milk ejection reflex, let down reflex का क्या कहते है milk ejection reflex, milk ejection reflex का production कौन करता है oxytocin hormone next one is how much amount of alimental iron content by one tablet of ferrous tumerate high radiate pelvis, nagels pelvis किस तरीके की pelvis है, nagels pelvis में one sacral, one sacral alai है जो क्या रहेगा missing रहेगा इस तरीके से generally जो pelvis होती है normal pelvis यदि हम बात करें तो होती है gynecoid, gynecoid ship की जो की normal एक term pregnancy के लिए जरूरी होती है लेकर यहाँ पर nagels pelvis है क्या है contract congenital और जो क्या है contracted pelvis का एक deformity भी हम इसको कह सकते हैं जो है तो congenital है, मतलब at the time of birth के time पर भी हो सकती है या फिर कुछ joints में problem के कराने हो सकती है तो यह एक rare case में रहेगा जहाँ पर एक ally है जो missing रहेगा, क्या होगा एक ally है जो missing रहेगा robot pelvis यहाँ पर देखिए robot pelvis रही, ally of both sides are absent and sacrifice fused to the enominate bonds तो यहाँ पर दोनों ally क्या है, absent रहेंगे इसमें, robot pelvis में, kypotic में spine की deformity के कारण देखने को मिलेगी तो robot आ सकता है, robot में दोनों absent हैं, दोनों sacrum के ally है वो absent है, जो nagelsis में एक side का absent है इसना one ally है जो है sacrum का, वो absent है, robot में दोनों side के हैं, kypotic में आपका, जो spine deformity के कारण हो, उसके कारण होने वाली problem होगी next is, as per the gombs classification which of the following weight per age comes under 3 degree malnutrition when compared with the Harvard growth standard chart जब आप Harvard growth standard chart से consider करेंगे gombs classification को, जिसमें third degree malnutrition को किस category में रखा जाएगा weight per age, जो gombs classification है according to that, जो malnutrition उसको weight per age के consider किया जाएगा less than 60% of the standard, तो gombs classification के according third degree malnutrition consider किया जाता है जब 60% से भी कम हो, weight per age, age के हैसाब से जो weight 60% से भी कम हो, तब इसको third degree malnutrition में हम consider करेंगे यहाँ पर, जब बच्चे का बजल, over 90% हो, weight for age, क्या हो 90% हो, तो normal, 76-90% हो, mild, बतलब first degree में आएगा एक 75% होगा, तो moderate में जिसको हम second degree कहेंगे, जब 60% से भी कम है आएगा, जिसको हम severe malnutrition और third degree malnutrition कहेंगे तो यह क्या है according to goms के, goms का जो classification malnutrition का हो है, weight for age, age के हिसाब से कितना आपका वज़ान है उसके लिए, जिसमें 3 category होती है first second, third degree protein energy malnutrition, next one है आपका question, बर्थोलिंड डेंड आपने पड़ी है, तो अब यहाँ पर बर्थोलिंड डेंड है, तो कहाँ पर open होगी लेविय मैजोरा, लेविय माइनोरा, lower vagina, grouped between लेविय माइनोरा एंड हाइमन, तो यहाँ पर यह जो बर्थोलिंड डेक्ट है, कहाँ पर open होगी, बर्थोलिंड ग्लेंड आपने पड़ा है कि, जो वेजाइना है, इसके दोनों तरप क्या रहेंगी, present रहेंगी, अब यहाँ लेविय माइनोरा एंड हाइमन के बीच में, यहाँ पर यह देखिए, यह रही बर्थोलिंड ग्लेंड डेक्ट, तो यह क्या करेंगी, लुब्रिकेशन के लिए help करेंगी, म्यूकस सिक्रेट करेंगी, जो की वेजाइनल लुब्रिकेशन में help करेंगा, तो यहाँ पर बर् लेविय माइनोरा एंड हाइमन के बीच में, लेविय माइनोरा हे रहा और हाइमन हे जो एरिया हे रहा, तो इन दोनों के बीच में क्या उपन होगी, बर्थोलिंड डग्ट क्लोरास्टरिय एजन्ट हो गया है, पर किसमें है जो सरवाइब नहीं कर पाएगा तो वो होगा ओटोकलेविंग, क्यूं होगा? क्यूνकि ओटोकलेविंग ही एक औल्ली ऐन्सी मे explicitly है, जिसमें इस्पोर्स, क्या है? इस्पोर्स हैं जो बैक्टीरिया है वो सभी चीजे मर जाएंगी ना तो फ्यूमिगेशन में मरेंगी ना बॉयलिंग में जो स्पोर्स हो मरेंगे नहीं फ्लाइंग में जलाने से भी तो जो चीज यहां पर इफेक्टिव होगी बहोगी ओओगी तो cervical cancer में कौन सा label होगा जब cancer bladder और rectum तक spread out हो जाएगा, फेल जाएगा 3rd B, 4th A, 2nd A या फे 4th B तो कौन सी stage होगी जिसमें cancer cervical cancer है अधी किसी को तो वो bladder और rectum को भी फेल जाएगा, affect करेगा तो वो होगा 4th A, कौन सा होगा 4th A अब यहाँ पर जब cancer, देखिए cervical cancer की stage 4th होती है यहाँ पर cancer spread out होना है जो start होगा तो जब यहाँ पर एक cancer, कहाँ पर होता है, rectum और bladder में तो यह क्या कहलाएगा, 4th A और जब यही cancer, bones, lungs और liver, जो distant location है, that means दूर के part है उनमें जाके फेलता है, तहाँ से cervix से यदि rectum, bladder में आया, तो 4th A लेकिन जब distant organ, that means जो bones हो गए, lungs हो गए, liver हो गए यहाँ पर जाके फेलेगा, spread out होगा, cervical cancer तो यह कहलाएगा 4th B यदि आपको exam में bladder और rectum कहाँ है, तो आपको कहना है 4th A यदि कहे यहीं कि bones में हो गया, liver में हो गया तो आपको क्या कहना है, 4th B, correct next one है आपर if you are confirming the diagnosis of diabetes with capillary blood glucose level then the cut-off value should be तो यदि आप diabetes क्या कर रहे हैं, capillary blood glucose level से confirm कर रहे हैं cut-off value कितनी आनी चाहिए, fasting blood sugar less than 126 and post PPBS more than 200 FBS more than 110 and PPBS 200 तो यहाँ पर आपका जो right answer होगा, वो क्या होगा PPBS की value बतानी है, हाँ पर हो FBS की तो क्या है जो आपका right answer होगा, यदि आप capillary blood glucose level से क्या कर रहे हैं find out कर रहे हैं कि patient को क्या है, diabetes है या नहीं तो post-parendial blood sugar value बतानी है और आपको fasting blood sugar value बतानी है तो जो यहाँ पर confirmatory होगा, वो होगा आपका 126 fasting blood sugar level और जो post-parendial blood sugar level है, वो कितना होगा, more than 220 तब confirm होगा कि person को diabetes है, next one person whose weight is 80 kg and height is 156 cm BMI of person interrupted as, exam में आपको सरीके के question जरूर आएंगे कि body mass index निकालने के लिए आपको कहा जाएगा यदि person का weight कितना है, 80 kg है, height है 156 cm तो BMI का आपको formula लगाना है, body mass index का तो यहाँ पर होता है, weight in kilogram divided by height in meter square अब यहाँ पर height दी हुई है, आपको cm में तो आपको इस height को क्या करना है, convert करना है cm to meter में क्योंकि यहाँ पर height आपको जो formula है, कि रहा है यहाँ पर formula जब आप यहाँ पर person का BMI calculate करके निकालेंगे तो कितना आएगा, height meter square में निकाल ली है, weight kilogram में निकालना है, तो person आएगा obesity की category में किसमें, obese category में, यहाँ पर BMI की जो normal range जो होती है वो होती है 18.5 to 24.9, यदि normal BMI की हम बात करते हैं तो यह होगी 18.5 to 24.9, लेकिन यदि यही BMI less than 18.5 जाती है तब patient कहलाएगा कौन से उसमें, underweight में, किसमें कहलाएगा underweight में, लेकिन जब यह 18.5 से 24.9, यह depend करती है BMI आपके weight and height पर, ऐसा नहीं कि आपकी height बहुत जादा है बजन यदि आपका 80 kg हो जाए तो आप obesity में आएगा, ऐसा नहीं है BMI depend करेगा आपके height और weight दोनों पर, फिर आता है overweight में, तो 25 से 29.9 यदि BMI निकल के आती है, तो overweight, यदि 29 से 30 के आपके जाता है तो obesity और obesity की classes है, जो लग अलग 3 classes है next है है यहाँ पर clinical triad और koreasa, cuff and conjunctivitis commonly seen in तो कौन सा है यहाँ पर 3 clinical cause है, कौन-कौन से है koreasa, cuff and conjunctivitis, तो किसके हैं यहाँ पर triad means 3 symptoms है mumps के, measles के, या फिर rubella और typhoid के, तो किसके है clinical triad clinical triad का मतला है 3 sign है koreasa, koreasa का मतलब होता है cattle inflammation of the mucous membrane in the nose nose में symptom है koreasa में क्या होगा mucous membrane होती है nose की उसमें क्या होगा inflammation देखने को मिलेगा तो यह कहलाएगा koreasa generally cold और हे fever के कारणी देखने को मिलेगा और यहाँ पर cuff और conjunctivitis से तीनों sign हो जाएंगे किसके लिए measles के लिए तो 3 clinical triad symptom है koreasa, cuff and conjunctivitis for the measles next यहाँ पर the following are waterborne disease caused by insect vectors mosquito accept तो यहाँ पर सभी क्या है waterborne disease है जिनके vector क्या है mosquito हो सकते है लेकिन किसी एक को छोड़ कर option में dengue philariases, typhoid या फिर malaria तो सभी के vector क्या है mosquito, dengue का क्या है यहाँ पर malaria के लिए है जो फाल्सी, sorry एनफ्ली, mosquito, female एनफ्ली यहाँ पर अब जो बात आती typhoid की इसकी typhoid की typhoid है जो salmonella typhi नाम के bacteria से होगा इसका मत चड़ते कोई लेना लेना नहीं है मांकी philariases, dengue, malaria तीनों के vector है जो mosquito होंगे next यहाँ पर a disease which does not transmitted through the transplacental mode is कौन से disease है जो transplacental that means placenta के थो baby में नहीं जाएगी vertical transmission cause नहीं करेगी कौन से disease होगी hepatitis C, syphilis, HIV और फिर hepatitis C तो यहाँ पर hepatitis C चला जाएगा easily vertical transmission के थो syphilis भी हो जाएगा बच्चे को HIV भी हो सकता है लेकिन जो नहीं होगा बो होगा hepatitis C क्योंकि जो transplacental mode होता है hepatitis C and hepatitis A का यह होता है feco-oral root कौन सा feco-oral root तो यह किसी भी तरीके से transplacental mode से needle prick injury से होने के chances ना के बराबर होंगे next one है आपर midday meal program was initiated in midday meal program का initiation कब किया गया था 1962-1972-1982-1952 midday meal program है इसको initiate किया गया था 1962 में कब 1962 में option number A next and most important question early initiation of breast feeding helps in all except early initiation है breast feeding के लिए सभी किसी एक को छोड़कर early initiation का मतलब as early as possible हो आप breast feed कराते हैं तो सभी case में helpful होगा किसी एक को छोड़कर option में है आपर act as a natural contraceptive method prevents the breast cancer involution of uterus या फिर फिर प्रवेंट दर सर्वाइकल कैंसर तो क्या होगा यहां पर आपका answer क्या होगा तो यहां पर जो आपका answer आएगा वो क्या निकल के आएगा कि यहां पर यदि आपने जल्दी breast feeding कराना स्टार्ट किया तो सबसे prevent करेगा किसी एक को छोड़कर involution of uterus में help करेगा यहां पर आपको breast cancer से भी prevent करने का काम करेगा क्योंकि cell invasion होना स्टार्ट होता है इसलिए फिर यहां पर आता है contraceptive method के तौर पर भी काम करता है जो completely breast feeding मदर होती है उनमें at least 30 days तक 30 days तक है जो breast feeding क्या करेगा contraceptive का काम करेगा फिर यहां पर जो होगा cervical cancer क्योंकि breast feeding cervical cancer से prevent आपको नहीं कर पाएगा next is idle time to start weaning to an infantis तो बच्चे में idle time क्या होगा weaning के लिए weaning का मतलब होगा baby को जो first food हम introduce कराते हैं जिसको हम complimentary feed भी कह सकते हैं weaning भी कह सकते हैं और 6 month की इससे start करवाना चाहिए next नहीं हाँ पर following are the example female contraceptive device एकसेप्ट तो सभी female contraceptive device हैं किसी एक को छोड़ कर mala aim Sophie during tubeectomy and withdrawal तो जो यहाँ पर female contraceptive device हैं वो सभी हैं किसी एक को छोड़ कर तो है withdrawal क्या है withdrawal मेल में use किया जाएगा ना कि female में female में mala aim use किया जाएगा diaphragm उस किया जाएगा tubectomy किया जाएगा लेकिन जो नहीं होगा वो क्या को biddrawal tubectomy इंडिया में commonly use होने वाल isteralization method है इसमें यहाँ पर क्या किया जाता है इसको permanent family planning method भी कह सकते हैं next one is IQ में भी define करेंगे तो IQ का जो formula आपको यहाँ पर exam में आ सकता है वो है यहाँ पर आप देखिए आपका कौन सा answer होगा मैंने आपको direct answer बताया है आपको exam में या तो आपको IQ निकालने के लिए कहा जाए intelligence requirement या फिर आपको formula आ सकता है या फिर आपको जो range होती है mental retardation के लिए IQ की बहुआ सकती है IQ का जो यहाँ पर define करेंगे mental age divided by chronological age into 100 तो यह होगा यहाँ पर क्या होगा आपका IQ अब यहाँ पर जो developmental disability classification होता है किसके लिए mental retardation के लिए exam में आपको हमेशा ही आता है तो यहाँ पर आपको IQ range याद रखने की ज़रुरत होगी जितना कम IQ होता जाएगा person की condition उतनी ज़्यादा worst होती जाएगी mild होगा यहदी तो 50-70 moderate होगा तो 35-50 severe होगा तो 20-30 profound होगा तो 20 and below जिसमें आपके लिए patient को admit करने की ज़रुरत पड़ेगी severe हो profound होगा mild moderate में patient अपनी care थोड़ी बहुत कर सकता है बट यह एग्जाम में आता है कि admission की ज़रुरत किस case में पड़ेगी जब person का IQ level below 20 चला जाता है तब next one है आपर आपको IQ level है जो पूरा याद करके जाना है exam में आपको आता है next time हापर sixth cranial nerve abducens controls the 6th छटवे number की cranial nerve है abducens है इसका नाम तो क्या control करती है total 12 pair of cranial nerve होती है उनके आपको पूरे नाम function कौनसी sensory है और कौनसी यहाँ पर mortar है कौनसी mixed है तो यहाँ पर जो abducens है इसका काम क्या है movement of eyeball test perception closer of epiglottus movement of the tongue तो छटवे number की cranial nerve काम करती है eyeball को move करने के लिए कौनसी eyeball को और जो तीन cranial nerve है त्री cranial nerve जो की eyeball movement को eyeball control में help करती है वो है oculomotor third cranial nerve trochlear fourth cranial nerve and abducens sixth number की cranial nerve तीनों क्या करती है eyeball के movement में help करती है next है यहाँ पर which of the following medication should be withheld a beak before cardiac surgery तो कोई भी cardiac surgery हो नहीं हो heart surgery हो नहीं हो तो कौनसी medicine है एक हपते पहले ही withheld करती जाती है मतलब stop करती जाती है यदि आपकी surgery है जो अभी से आठ दिन बाद होने वाली है तो जो medicine है आप ले रहा है तो किसको हम stop कर देंगे surgery के एक भी पहले option में है है यहाँ पर thrucemide, metoprolol ramipril यहाँ पर clopidigrol यहाँ पर कौनसी medicine stop कर दी जाती है before cardiac surgery के वो है है हाँ पर clopidogrel कौनसी? clopidogrel medicine को stop withheld कर दिया जाता है क्योंकि एक antiplatelet medicine है और यह peri operator hemorrhage को prevent करने के कारण क्या करना है? peri operator hemorrhage को prevent करना है इसलिए antiplatelet drug को betheld और stop कर दिया जाता है before the cardiac surgery so here is the correct answer is option number D clopidogrel next यहाँ पर which hormone is present in hormonal contraceptive pills तो यहाँ पर हम पूरे contraceptive के बारे में पढ़ेंगे within 5 minutes में तो यहाँ पर जो question है कौन सा है hormonal contraceptive pills इन में से कौन सी है progestron रहेगा estrogen रहेगा both hand भी होगे or flutinizing hormone होगा तो जितनी भी यहाँ पर जो hormonal contraceptive pills होती है उन में progestron भी होगा और estrogen भी होगा क्या होगा progestron भी होगा और estrogen भी होगा तो यहाँ पर जो combined OCP होती है generally कौन सी combined oral contraceptive pills होती है उन में estrogen progestron दोनों का low dose रहेगा और जो combined OCP होती है ovulation process को ही invite करेंगी suppress करने का काम करेंगी ना और जो ovulation ना यहाँ पर आपको conceive करने के chance बढ़ेंगे अब यहाँ पर exam में आपको hormone releasing intra uterine device ज़दी आती है तो वो हो progestrocite तो कि T-shaped device होती है यहाँ पर progestrocite है जो यहाँ पर नहीं दी हुई है तो यहाँ पर यहाँ पर progestrocite यह क्या है progestrocite है T-shaped device है और यह क्या है hormone releasing intra uterine device है LNG होगा यहाँ पर Mirena जिसको हम कहेंगे तो यहाँ पर LNG और Mirena LNG और Mirena आपको image यह आसकती है एक्जाम में तो यह किसकी image है progestrocite की बात करें तो second number किये में जो option number जो B देख रहा है आपर यह क्या है progestrocite है और यह per day total इसमें 38 mg progestron रहेगा लेकिन रिलीज करेगा uterus में कितना 65 mcg per day और इसका जो effect होगा वो क्या हो uterine lining और cervical mucus के यहाँ पर effect करना फिर आती हम third generation इंट्राइट डिवाइस कहते है याद रखना है आपको third generation IUCD is also known as the hormone releasing IUCD and example है progestrocite, Mirena और LNG failure rate 0.2% से भी कम है इसके फिर आती हम यहाँ पर second generation third पूछते हैं तो hormone वाली याद रखना है hormone वाले में आपको क्या क्या आ जाएंगी जितने भी hormonal यहाँ पर method होंगी फिर आता है second generation IUD में तो second में आएगा copper T380A, copper T200B multi load और novati यह सब किसकी है यह हैं आपर second generation फिर यहाँ पर आता है जो first generation में तो first generation में जितनी non medicated होंगी जिनने में medicine नहीं होगी लेकिन यहाँ पर lipase loop, spirals, coils और बाव से सब क्या है यह हैं आपर कौन से यह first generation के next question में आपर देखेंगे I hope आपको यह सभी IUCD हैं जो clear हो गई हो next यहाँ पर barrier methods are all accept barrier methods सभी हैं किसी एक को छोड़कर diaphragm, condom, lipase loop यह पर vaginal sponge यहाँ पर barrier का मतलब होगा mechanical या फिर क्या barrier का मतलब होगा रोकने का काम करेंगे diaphragm है यहाँ पर condom है, vaginal sponge है सब क्या होगी barrier method होगी lipase loop है, first generation IUD barrier method नहीं है next है यहाँ पर copper T380A IUD should be replaced once in a copper T380A IUD है जो कब remove करवा सकते हैं, कितने time में 2 साल में replace कर सकते हैं, 10 साल में 3 साल में, फिर 5 साल में तो यहाँ पर इसका duration of FB के NCA मतलब रोकने time तक सही तरीके से काम करेगा तो वो होगा 10 साल, लेकिन अधिया आप 10 साल के पहले conceive करना चाहते हैं, तो जरूरी नहीं कि आप इसको 10 साल, 10 यह तक की insight करवा के रखें यदि आपने insight करवाया है after that 1 year, 6 month or 2 year में आप conceive करना चाहते हैं, तो इसको आप remove करवा सकते हैं, IUD का first side effect होता, IUCD का वो होता है, vaginal bleeding heavy vaginal bleeding and pen exam में आता है आपको next one है आपर mala and oral contraceptive pills differ from mala D in terms of, अपते कॉस्टन आपके CHO के लिए भी बहुत ज़्यादा helpful रहेंगे तो mala and oral contraceptive pills है, OCP है, mala D से किस तरीके से differ हैं, तो donor में जो dose होता है कौन सा, जो norgestrol का dose होता है, estroidal dose होता है कि हाँ पर, sold under social marketing ये भी होगा supplied free of cost, तो mala N है, जो mala D से इस तरीके से भिन है, क्योंकि ये free of cost available होती है कैसी free of cost है जो available रहेगी, mala N लेकिन mala D को आप market से भी purchase कर सकते हैं next हाँ पर eligible couples are those couples age group of eligible का मतलब वो fatile couple, fatile का मतलब जो reproductive age group में है जो लोग conceive कर सकते हैं तो यहाँ पर fatile couple और eligible couple कौन से होंगे तो fatile और eligible couple माने जाते हैं 15 से 45 साल तक के कौन से 15 to 45 years age group तक के couple माने जाते हैं fatile couple और eligible couple next यहाँ पर hormonal contraceptive choice is lactating motherist जो आपने बच्चे को breastfeed करा रही है तो उसमें कौनसी hormonal contraceptive method best होगी mini pills, combined pills, centochromine, after none of the above तो यहाँ पर जो सबसे जादा lactating mother के लिए जो nursing mother को भी कहते हैं उनके लिए जो contraceptive method best रहेगी वो होगी mini pills क्योंकि इसमें progestron का small content ही available होता है और यह pregnancy को क्या कर सकता है control करने का काफ कर सकता है तो यहाँ पर progestron only pills और mini pill आपको market में progestron only pills POPs के नाम से मिलेंगी है फिर mini pills के नाम से मिल जाएंगी और 99% है जो अफेक्टों है फिर यहाँ पर और और आता है सहेली जो की बंसा वीक पिल हपते में एक बार लेना है जिसको और मेक्स लॉक फैम और सेंटो प्रोमेन के नाम से भी जालते हैं यहाँ पर जो सहेली है यह क्या है market में भी available हो जाती है और government में भी available हो जाएंगी नेक्स्ट वन है यहाँ पर DMPA यहाँ फिर डेपो प्रोवेरा के नाम से रहेगा यहाँ पर तो injectable contraceptive हो है और कब दी जाती है इट्स गिवन एबरी टू वीक, टू मन, त्री मन, त्री मन, आफे टू यर तो DMPA injectable contraceptive method है और हर तीन महीने में कब एबरी त्री मन्त में intramuscular root से है जो 150 mg dose है जो इसका दिया जाता है deep IM injection के थो क्या है Depo Provera exam में आपको आता है तो Depo Provera दिया जाता है कब every 3 मन्त में कब दिया जाएगा every 3 मन्त में दिया जाएगा और intramuscular root से इसको दिया जाएगा आपको एग्जाम में भी आ सकता है और यहाँ पर exam के अलावा as a nurse, as a CH जो आपको एडिया होना चाहिए कि आपके clinic पे जादी कोई family planning method के बारे में पूँचने आता है तब आप उसके लिए क्या कर सकते हैं बता सकते हैं लेकिन यह advice doctor करेगा आप only injection उसको एग लगा सकते हैं next है आपर safe period is calculated by safe period का मतलब होगा ऐसा time period जिसमें आप sex करते हैं intercourse करते हैं conceive होने के chance ना के बराबर होंगे fertilization होने के chance ना के बराबर होंगे तो वो कौन सा period होगा और किस बेस पे depend करेगा है duration and date of menstruation cycle पे length of menstruation cycle पे length of population पे length of utile phase पर safe period क्या है safe period कब माना जादे किस बेस पे काम करेगा कि आपकी menstrual cycle कितने दिन की है यदि आपका 28 days की जो normal menstrual cycle है तो उसके बेस पर calculate किया जाएगा कि safe period कौन सा होगा next मैं है आपर what is the normal intraocular pressure तो normal intraocular pressure कितना होगा और जब यह IOP बढ़ता है IOP का मतलब है आखों में जो pressure बढ़ेगा तो वो pressure बढ़ने के कारण क्या होता है ग्लूकोमा ग्लूकोमा होगा तो optic nerve damage होने के chances हो जाते है और यह IOP के कारण ही होगा तो normal intraocular pressure होता है वो होता है 12-21 mm of HG कितना होगा 12-21 mm of HG next मैं है आपर a hormone which regulate the blood pressure and is secreted by the kidney इसका answer आप लोग comment box में बताएंगे कि कौन सा hormone है जो kidney के थो secret होता है blood pressure को regulate करने का काम करता है जैनिन इरिथ्रोपोईटिन हेल्रोइस्टिरोन एफर अन्जियो टैंसिन तो इसका answer आप लोग comment box में देना और आज राप में ही maybe 10 o'clock तक आपके GK की भी एक class की जाएगी तो आप लोग उसको भी जरूर जोइन करना thank you for watching us have a good day bye bye